Hello friends, welcome back to Priyanka kitchen studio. आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने जा रही हूँ कटहल की सब्ज़ी। कटहल की सब्ज़ी वैसे तो आप लोगों ने बहुत बार खाई होगी और बहुत बार बनाई होगी। बहुत तरीके से कटहल की सब्ज़ी बन के तैयार होती है, लेकिन एक बार आप इस तरीके से इस खास मसालों के साथ बनी हुई कटहल की सब्ज़ी को बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा और यकीन मानिए आपके घर में सबको ये बहुत पसंद आएगी। बिल्कुल नॉनवेज के फ्लेवर वाली ये बन के तैयार होती है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे ले लिया है कटहल, इसको अच्छे से वॉश करके मैंने इस तरह के पीसेस में काट लिया है। इसके बाद एक कुकर में मैंने लगभग डेढ़ लीटर पानी लिया है और इसी के साथ इसमें डाल देंगे वन टीस्पून हल्दी पाउडर और हाफ़ टेबल स्पून नमक। इसके बाद इसमें डाल देते हैं जो हमने कटहल काट के रखे थे वो। हमें यहाँ पे कटहल को अच्छे से बॉयल करना है, गलाना है और कटहल को फ्लेवरफुल बनाने के लिए इसे हल्दी और नमक के पानी में हमें बॉयल करना है। तो यहाँ हम कुकर को बंद करके लो टू मीडियम फ्लेम पर दो सीटी आने तक कुक करेंगे। तो जब तक हमारा कटहल पक रहा है तब तक हम अपने मसालों की तैयारी कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे पाँच छोटे प्याज लिए हुए हैं। अगर आपके पास बड़े साइज़ के प्याज हैं तो आप तीन बड़े प्याज ले लीजिए। इसी के साथ मैंने एक गांठ यहाँ लहसुन की ली है, लगभग यहाँ पे बीस से पच्चीस, और एक मैंने यहाँ पे इंच लिया है अदरक का टुकड़ा। इन सारे मसालों के साथ कुछ खड़े गरम मसाले लेंगे। तो यहाँ मैंने ले लिया है दो सूखी लाल मिर्च, एक तेज़ पत्ता, दो से तीन लौंग, एक छोटा दालचीनी का टुकड़ा, दो छोटी इलायची, छः से सात काली मिर्च के दाने और एक चम्मच यहाँ पे ज़ीरा लिया है। और जिस खास मसाले की मैं बात कर रही हूँ वो है ये एक बड़ी इलायची, छः तीन से चार यहाँ पे लौंग और यहाँ पे छोटा सा जायफल का टुकड़ा लिया है मैंने। इसके साथ यहाँ पे लेंगे हींग, ये ज़रूर लीजिएगा। अब चलते हैं अपने मसालों का पेस्ट बना लेंगे। तो यहाँ पे जितना लहसुन मैंने लिया है उसमें से आधे लहसुन का हम पेस्ट बनाएंगे और आधा लहसुन हम ऐसे ही यूज़ करेंगे। और प्याज मैंने यहाँ पे पाँच लिए हैं तो तीन प्याज का मैं पेस्ट बनाऊंगी और दो प्याज हम स्लाइस करके डालेंगे। अदरक भी जार में डाल देते हैं। अगर आपने बड़े प्याज लिए हुए हैं, तीन बड़े प्याज लीजिएगा, जिसमें से दो प्याज का पेस्ट बनाइएगा और एक प्याज को आप स्लाइस करके डालिएगा। तो यहाँ हमारे अदरक लहसुन प्याज का पेस्ट बन गया है और जो प्याज हमने रखी थी उसको भी बारीक स्लाइस कर ली है। इसी के साथ जो बड़ी इलायची, लौंग और जायफल का भी मैंने पेस्ट बना के तैयार कर लिया है। इसके बाद आप अपने कुकर खोल के अपने कटहल को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा कटहल अच्छे से गल गया है। इसे एक बर्तन में निकाल लेते हैं, इसका पानी छान लेते हैं। यहाँ पे हमें कटहल को ठंडा होने के बाद ही यूज़ करना है और इसका जो ये पानी बचा है इसे हम फेंक देंगे, इसे यूज़ नहीं करेंगे। तो इसके बाद हम सेम कुकर में अपने अच्छे से तेल डाल देते हैं, लगभग तीन बड़े चम्मच। इस सब्ज़ी में तेल थोड़ा ज़्यादा पड़ता है क्योंकि यहाँ पे हमें कटहल भी फ्राई करना, मसाले भी फ्राई करना है। तो तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा इसमें डाल देंगे जो हमने कटहल रखे हैं बॉयल करके वो। कटहल अच्छे से ठंडा हो गया उसके बाद ही हम इसे फ्राई करेंगे। तो यहाँ हमें कटहल को तब तक फ्राई करना है जब तक ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन ना हो जाए चारों तरफ से। कटहल को जब आप फ्राई करेंगे तो उसका जो एक कसैलापन होता है वो निकल जाता है और साथ ही इसका फ्लेवर भी बढ़ जाता है। तो कटहल फ्राई जैसे ही हो जाएंगे इसे हम निकाल लेते हैं।
और फिर सेम बर्तन में मैंने यहाँ पे तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल और डाल दिया है। तेल जैसे ही गर्म हो गया, जो खड़े गरम मसाले लिए थे वो डाल देंगे। यहाँ पे मैंने हरी इलायची का छिलका थोड़ा सा खोल लिया है, जिससे उसका फ्लेवर और अच्छा आएगा। और एक चुटकी इसमें हींग डाल देंगे। इस मसाले को लगभग 10 से 12 सेकंड्स तक हल्का सा भून लेंगे, जिससे इसका फ्लेवर बढ़ जाए। इसके बाद जो हमने प्याज को स्लाइस करके रखा था और जो लहसुन रखी थी वो डाल देंगे। और यहाँ पे फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे। यहाँ पे हमें प्याज को तब तक भुनना है जब तक ये हल्का गुलाबी कलर का ना हो जाए। यहाँ पे प्याज को ब्राउन बिल्कुल भी नहीं करना है हमें। तो यहाँ आप देख सकते हैं प्याज हल्का गुलाबी कलर होना स्टार्ट हो गया है। अब इस स्टेज पे जो हमने प्याज, अदरक, लहसुन का पेस्ट बना के रखा था वो इसमें डाल देंगे। इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसके बाद इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो इसमें डाल दिया है मैंने वन टीस्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टेबलस्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टेबल स्पून ज़ीरा पाउडर और हाफ़ टेबल स्पून यहाँ पे सब्ज़ी मसाला। सब्ज़ी मसाले की जगह आप चाहें तो मीट मसाला भी डाल सकते हैं, उससे भी इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। मसालों को मिक्स करने के बाद इसमें डाल देते हैं हाफ़ टेबल स्पून नमक स्वाद के अनुसार। ध्यान दीजिएगा, नमक हमने पहले कटहल को बॉईल करते वक्त भी डाला है तो नमक उस हिसाब से जाएगा। अब हमें इसे सारे मसाले को अच्छे से भूनना है। तो लगभग यहाँ पे 10 से 12 मिनट के बाद हमारे मसाले भुन जाएँगे, अच्छे से ऑयल रिलीज़ हो जाएगा। आप देख सकते हैं कि जो हमने इसमें प्याज काट के डाली थी वो भी अच्छे से गल गई है, मैश हो गई है इन सारे मसालों के साथ। तो जैसे ही मसाला इस स्टेज तक भुन जाए, इसके बाद जो हमने अपना मसाला एक पीस के रखा था बड़ी इलायची, लौंग और जायफल का, वो हम इसमें डाल देते हैं। ये मसाला बहुत ज़रूरी है, इस मसाले से ही इसका एक्चुअल जो टेस्ट आता है वो है। तो इसी मसाले से सब्ज़ी का कलर बिल्कुल अच्छे से चेंज हो जाता है और बिल्कुल जो नॉनवेज फ्लेवर वाली सब्ज़ी बन के तैयार होती है। तो इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे थोड़ी देर तक भून लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, ऑयल भी रिलीज़ हो गया है, हमारा मसाला जो है वो भुन गया है और प्याज वगैरह सारी चीज़ें अच्छे से मैश हो गई हैं। सारी चीज़ें मिक्स हो जाने के बाद हम इसमें अपने कटहल डाल देते हैं और कटहल को भी डाल के एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं मसालों के साथ। और इसके बाद हम इसमें ग्रेवी लगाएँगे। तो ग्रेवी के लिए मैंने यहाँ पे डाल दिया है दो बड़े गिलास पानी। ग्रेवी आप अपने हिसाब से थोड़ी कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे ग्रेवी सिर्फ उतनी ही डाली है जितने हमारे में कटहल जो वो अच्छे से डूब जाए, मतलब उसके लेवल तक ही मैंने पानी इसको ऐड किया है। इसके बाद हम कुकर को बंद करके लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे दो सीटी आने तक कुक करेंगे, जिससे हमारे कटहल जो है वो मसालों के साथ भी अच्छे से बॉयल हो जाए और अच्छे से पक जाए, पूरा फ्लेवर उसके अंदर तक चला जाए।
दो सीटी आने के बाद हम कुकर को फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे जब स्टीम निकल जाएगा तो हम अपनी सब्ज़ी को खोल के चेक करेंगे। तो यहाँ हमारी मस्त सी सब्ज़ी बन के तैयार हो गई है, बिल्कुल अच्छी सी बन के तैयार हुई है। बहुत ही अच्छे फ्लेवर आ रहे हैं, बहुत ही अच्छी इसकी खुशबू आ रही है और जो इसकी ग्रेवी की कंसिस्टेंसी है वो भी बिल्कुल परफेक्ट बनती है। तो आप भी एक बार इस तरीके से बना के ट्राई कीजिएगा और यकीन मानिए आपके घर में सबको ये बहुत पसंद आएगी, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। अभी तक मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, साइड में बेल आइकन है उसे प्रेस कीजिए, जिससे मेरी आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। नेक्स्ट वीडियो लेके जल्दी आऊँगी, तब तक के लिए बाय बाय।